हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। मैं मंजू GS VISTAAR चैनल में आपका हार्दिक स्वागत करती हूं, आपका हार्दिक अभिनंदन करती हूं। फ्रेंड्स, जैसा कि हमने पिछले लेक्चर में आपसे बताया था कि हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक होगा वो इस बात पर होगा कि आपका CTET का पेपर का जो पैटर्न है वो क्या है, आपकी जो लैंग्वेज वाली प्रॉब्लम आती है आज हम उसे भी दूर कर देंगे। तो आज हम पेपर 1 और पेपर 2 दोनों को डिस्कस करेंगे, यानी कि हम प्रीवियस ईयर के पेपर को लेके बात कर रहे हैं जो कि अभी 2019 में दिसंबर में जो हुआ था उसी पेपर को हम डिस्कस करेंगे। और इस पेपर का सॉल्यूशन तो हम बाद में देंगे, केवल अभी हम ये देखेंगे कि किस टाइप, किस सब्जेक्ट को, को लेकर प्रश्न पूछे जाते हैं, उनका सीक्वेंस क्या होता है और जो लैंग्वेज की प्रॉब्लम होती है वो भी आज दूर करेंगे। तो सबसे पहले देखिएगा कि बात करते हैं भाग एक, ठीक है। भाग एक में देखिए फ्रेंड्स, बाल विकास और क्या पूछा जाता है, बाल विकास व शिक्षा शास्त्र के बारे में पूछा जाता है, जिसमें संख्या 1 से लेकर के 30 तक प्रश्न पूछे जाते हैं। 30 क्वेश्चन आते हैं बाल विकास व शिक्षा शास्त्र के। गणित के आते हैं 31 नंबर से लेकर 60 नंबर तक के जो प्रश्न होते हैं वो गणित के होते हैं। पर्यावरण अध्ययन की बात करते हैं तो 61 से लेकर 90 तक के जो प्रश्न होते हैं वो पर्यावरण अध्ययन से रिलेटेड पूछे जाते हैं। अब देखिए बात होती है भाषा एक। भाषा एक, अगर आपने अंग्रेजी को भाषा एक चूज किया है और हिंदी को भाषा दो चूज किया है तो आपको जो सेक्शन होता है वो 91 से लेकर 120 तक का अटेम्प्ट करना होता है। और अगर भाषा दो में पहले आपने अंग्रेजी को भाषा, आपने क्या किया है कि अंग्रेजी को भाषा एक और हिंदी को भाषा दो के रूप में चुना है तो आपको 121 से लेकर 150 तक के क्वेश्चन करने होते हैं, ठीक है। तो आ, हम अभी बात करेंगे कि आपको, और इस क्वेश्चन पेपर को करने के लिए आपको ढाई घंटे का समय दिया जाता है, यानी 150 क्वेश्चन होते हैं और ढाई घंटे का समय दिया जाता है, तो बहुत समय होता है। और जैसा कि अगर ढाई घंटे का समय है तो आपको हम एक चीज़ बता देते हैं कि आप ये मान के चलिए कि आप एक प्रश्न पत्र को, यानी एक भाग के लिए आप 30 मिनट का समय निर्धारित कर लीजिए कि आपको एक प्रश्न, एक भाग करने के लिए समय जो मिल रहा है वो कितना मिल रहा है, वो आधे घंटे का समय मिल रहा है, यानी 30 मिनट का समय बहुत होता है। और 30 प्रश्न भी पूछे जाते हैं। 30 मिनट के समय में आपको क्या करना है, 30 प्रश्नों को हल करना है और आपको इसी टाइप से प्रैक्टिस भी करनी है। तो हम पहले देखेंगे कि देख लीजिए आपको जो भी प्रश्न है, ठीक है, यहाँ पे देखिए आपको जो प्रश्न पत्र पूछा गया है वो एक से ले, यहाँ पे ले, एक से लेकर 30 तक के जो प्रश्न हैं वो आपके बाल विकास और शिक्षा शास्त्र को लेके पूछे गए हैं। हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में ये आता है, तो एक तरफ हिंदी होती है, एक तरफ इंग्लिश में ये पेपर होता है। तो आप ध्यान से देख सकते हैं कि किस टाइप का प्रश्न पत्र पूछा गया है। और यहाँ पे हम इसका सॉल्यूशन जो देंगे वो बाद में देंगे और पूरा पेपर सॉल्व भी कराएँगे आपको। बहुत मीन्स अच्छा प्रश्न पत्र आया था और इसी टाइप का हर वर्ष पूछा जाता है। अगर आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर लगा के देखे होंगे तो आपको पता चल जाएगा कि किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और किस टाइप के पूछने की संभावनाएँ हैं। तो आपने देखा कि जो पहला वाला भाग था वो तीस तक के प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक है। पिछले यानी कि एक तीस तक का जब प्रश्न खत्म हो गया है, देखिएगा ध्यान से, तीस तक के प्रश्न जब खत्म हो गए हैं तो जब दूसरा भाग पूछा गया है तो दूसरा भाग गणित का है, ठीक है, यानी थर्टी वन से गणित का स्टार्ट हो चुका है, देखिएगा। और आपको ये दिखा देते हैं कि जैसे आपने ये पेपर पूरा कर लिया और पेपर करने के बाद में आपने मैथ्स का क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट कर लिया पूरा, और उसके बाद में आपने ध्यान दीजिएगा आपको क्या सीक्वेंस है। अभी आपका साठ तक के प्रश्न जो चल रहे हैं वो गणित विषय के चल रहे हैं। फिर देखिएगा इकसठ नंबर से जो प्रश्न पत्र है वो पर्यावरण अध्ययन का स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। पर्यावरण अध्ययन का प्रश्न पत्र स्टार्ट हो चुका है और पर्यावरण अध्ययन के बाद में आप देखेंगे कि जो लैंग्वेज वाले प्रॉब्लम्स आएँगी वो अभी हम आपकी दूर करते हैं। और अगर आपने पेपर दिया होगा तो आपको पता होगा कि क्या होता है सीक्वेंस। अब देखिए यहाँ पे जो बच्चों की सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है वो ये होती है कि जो इंग्लिश का देखिएगा, इंग्लिश का अगर आपने भाषा एक के रूप में अंग्रेजी को चुना है तो आपको याद रखना है कि आपने भाषा एक में किसको चुना है, ठीक है। आपको भाषा एक में अंग्रेजी को चुना है तो आप इस पोर्शन को अटेम्प्ट करेंगे, यानी कि अंग्रेजी को एक पहली भाषा, और अगर आपने हिंदी को, ठीक है, अगर आप देखिए पहली अंग्रेजी भाषा अगर आपने चुनी है तो इसको अटेम्प्ट करेंगे, और अगर आपने हिंदी को पहली भाषा, इसी के जस्ट बाद में हिंदी भी है, ठीक है, अगर हिंदी को आपने क्या किया है पहली भाषा के रूप में चुना है, जैसे कि मैंने अपना हिंदी पहली भाषा के रूप में चुना था तो मैंने हिंदी को का ये वाला पोर्शन अटेम्प्ट किया था, ठीक है, ये वाला पोर्शन अटेम्प्ट किया था। और हिंदी का देख सकते हैं कि 91 से लेकर स्टार्ट हो गया है, 91 से लेकर आगे देखिए यहाँ 120 तक के प्रश्न पूछे गए हैं। तो यहाँ पे देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, ये हिंदी का पोर्शन है और हिंदी का पोर्शन करने के बाद में आप Language 1, अगर आपने Language 2 इंग्लिश को चूज़ किया है, Language 1, अब आप जैसे कि हिंदी को मैंने चूज़ किया था, और अगर आपने Language 1 हिंदी को चूज़ कर लिया है और Language 2 आपने इंग्लिश को चूज़ किया, तो आपको ये वाला पोर्शन करना होगा, यानी Language 2 का ध्यान रखना होगा, ये इंग्लिश में Language 2 आपको करना होगा। और ये वाले क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के बाद में, यानी आपने हिंदी को भी कर लिया, लैंग्वेज 1 के रूप में, और language 2 जो इंग्लिश वाला पोर्शन होगा वो language 2 होगा, आपने जो चूज़ किया है, ठीक है। इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना। देखिए यहाँ पे हिंदी language 2 जिसने चूज़ किया होगा, भाषा ए, दो के रूप में अगर जिसने हिंदी को चूज़ किया होगा तो वो ये वाला पोर्शन करेगा। मैंने भाषा एक में हिंदी को चूज़ किया था तो मैं हिंदी अटेम्प्ट कर चुकी हूँ। भाषा दो में मैंने इंग्लिश को चूज़ किया था तो मैं इंग्लिश को भी अटेम्प्ट कर चुकी थी। और ये हिंदी का दूसरा वाला मीन्स जब जिसने language 2 के रूप में हिंदी को चूज़ किया होगा उसने इस पोर्शन को किया होगा, और मैंने चूज़ नहीं किया था इसलिए मैंने इस, इस पोर्शन को क्या किया, स्किप कर दिया था, और जो कि नहीं भी करना चाहिए। देख सकते हैं आप, ये वाला पूरा पोर्शन मैंने खाली छोड़ दिया था। और ये आपका रफ के लिए, रफ वर्क के लिए आपको पेजेस मिले होते हैं, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये था आपका, ये था आपका पेपर 1, यानी कि जो प्राइमरी लेवल का होता है वो पेपर था। और इस चीज़ का आपको जो सबसे ज़्यादा ध्यान देना होता है वो होता है आपको लैंग्वेज वाली प्रॉब्लम, ठीक है। अब हम आपको दिखाते हैं कि जो भी आपकी जो ये सेकेंड पेपर है, जूनियर लेवल का पेपर, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम जूनियर लेवल के पेपर में आती है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जो पहली बार में जूनियर लेवल का भी अटेम्प्ट नहीं करते हैं। और अब तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी हो गया है क्योंकि वैकेंसीज़ भी आने के चांसेस हैं, तो जूनियर लेवल की भी आपको बहुत अच्छे से तैयारी कर, करनी चाहिए। और देखिए इसमें क्या है, फर्स्ट भाग में दिया हुआ है बाल विकास व शिक्षा शास्त्र, ठीक है। आप ध्यान से देख सकते हैं, प्रश्न संख्या 1 से लेकर 30 तक के प्रश्न जो दिए हुए हैं बाल विकास व शिक्षा शास्त्र से रिलेटेड पूछे जाते हैं। गणित व विज्ञान, जो बच्चे विज्ञान विषय वाले हैं वो गणित और विज्ञान के प्रश्न पत्र को, प्रश्नों को हल करते हैं, जिसमें प्रश्न संख्या दी हुई है 31 से लेकर 90 तक के प्रश्न। फिर उसके बाद ध्यान दीजिएगा, जिसने सामाजिक अध्ययन लिया हुआ है या सामाजिक विज्ञान भी जिसे बोलते हैं, तो उसको 31 से लेकर उसको 90 तक के वो प्रश्न, यानी देखिए सीक्वेंस दोनों का संख्याएँ, प्रश्न संख्या सेम है, यानी 31 से लेकर 90 अगर करना है तो जो गणित और विज्ञान वाले होंगे वो 31 से 90 गणित और विज्ञान करेंगे। अगर वो सामाजिक अध्ययन वाले स्टूडेंट्स हैं तो 31 से 90 तक के सामाजिक अध्ययन वाला पोर्शन करना होगा। फिर इसमें भी भाषा एक और भाषा दो वाला आता है। अगर आपने हिंदी को प्रथम भाषा लिया है और इंग्लिश को द्वितीय भाषा के रूप में चूज़ किया है तो आपको वही सीक्वेंस मेंटेन रखना है जो आपने प्राइमरी लेवल में मेंटेन रखा। और इसमें भी आपको ढाई घंटे का समय मिलता है, ठीक है, इसमें भी ढाई घंटे का समय मिलता है। और ढाई घंटे के हिसाब से आप पोर्शन को डिवाइड कर लीजिए, क्योंकि आपको इसमें कितने पोर्शन करने होते हैं, पाँच पोर्शन करने होते हैं, ठीक है। इसमें कितने पोर्शन करने होते हैं, इसमें भी आपको कितने, बाल विकास व शिक्षा शास्त्र, गणित विज्ञान के हैं तो गणित व विज्ञान, भाषा एक अंग्रेजी और भाषा दो हिंदी करना होता है, ठीक है। क्योंकि देखिए पांच सब्जेक्ट के रूप में ये हो, ये हो गया है, क्योंकि गणित और विज्ञान, ठीक है, गणित के भी प्रश्न आते हैं, विज्ञान के प्रश्न प्रश्न आते हैं, तो इस वजह से आपको हर पोर्शन के लिए आपको आधे आधे घंटे का समय निर्धारित करना है और सामाजिक अध्ययन वाले बच्चे ध्यान देंगे, सामाजिक अध्ययन या सामाजिक विज्ञान से रिलेटेड इकतीस से लेकर नब्बे तक के प्रश्न होते हैं, इसलिए प्रश्नों की संख्या यहाँ पे ज़्यादा होती है। ठीक है, प्रश्नों की संख्या ज़्यादा होती है, इसी हिसाब से आपको समय का निर्धारण करना होता है। आप मान के चलिए कि तीस प्रश्नों के लिए आपको तीस मिनट का समय निर्धारित करना है और उसी हिसाब से आपको स्पीड भी मेंटेन करनी है। और ये देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, ये प्रश्न पत्र है आपका। यहाँ पे सबसे पहला भाग आता है child mean child development and pedagogy वाला, यानी कि बाल विकास व शिक्षा शास्त्र वाला। और इस इस प्रश्न पत्र को भी मैं हल कराऊँगी। अभी मैं सिर्फ ये बताना चाहती हूँ कि किस टाइप का क्वेश्चन पेपर आता है और किस टाइप का पेपर का जो पैटर्न होता है, किस टाइप के कौन से भाग में कितने प्रश्न पूछे जाते हैं और कितने नम, कितने प्रश्न पूछे जाते हैं, कितने घंटे का समय दिया जाता है। तो बहुत सारे बच्चों को ये प्रॉब्लम आती है, तो इस वजह से मैं अपना पेपर यहाँ पे आपके सामने लेके आई हूँ, प्रेजेंट हुई हूँ। और आपकी जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं, अगर आपको अभी भी कोई प्रॉब्लम होती है तो आप हमसे संपर्क कीजिए, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए और जैसे आपकी जो भी समस्याएँ होंगी मैं पूरी तरह से सॉल्व करने की कोशिश करूँगी। और देखिएगा, आप ये एक चीज़ मैं इस कोशिश करूँगी जो बाल विकास और शिक्षा शास्त्र का जो प्राइमरी लेवल का पेपर था और जो जूनियर लेवल का पेपर था वो मैं एक ही दिन कराऊंगी, और ताकि आपको पता चले कि देखिए कितना सिमिलर आता है पेपर, किस टाइप का होता है, किस टाइप के पहले प्राइमरी में जिस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसी टाइप के प्राइम जूनियर में भी पूछे जाते हैं। तो ये चीज़ आपको बहुत ध्यान रखनी है। अगर आप ये पेपर सॉल्व करते समय अगर आप इस चीज़ का ध्यान रखिए कि अगर आपने जैसे कि 2011 का पेपर सॉल्व किया, 2012 का सॉल्व किया, तो आप ये चीज़ सोचिए कि अगर 2011 का पेपर सॉल्व किया है प्राइमरी का, तो कोशिश कीजिए कि 2011 का जो जूनियर लेवल का पेपर है वो भी आप उसी दिन सॉल्व कीजिए, ताकि आपको ये पता चले कि प्राइमरी में उसी दिन क्या पूछा गया और जूनियर में उसी दिन क्या पूछा गया। आपको काफ़ी कुछ सिमिलैरिटीज़ शायद देखने को मिले। ठीक है, ये चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स होते हैं, इन चीज़ों को बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। और प्रीवियस ईयर के पेपर पे तो मैंने एक वीडियो बनाया है कि बहुत ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है, तो आप ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे इस समय साइंस और जो मैथ्स वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए ये प्रश्न पत्र चल रहा है, तो यहाँ पे मैथ्स के क्वेश्चन दिखाई दे रहे हैं आपको, और इसी में आपको साइंस और मैथ्स के क्वेश्चन दिखाई देंगे, तो आप ध्यान से देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा प्रश्न पत्र बना था और जिस टाइप का हमेशा पूछा जाता है उसी टाइप के क्वेश्चंस आए भी थे।
तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स। देखिए साइंस के भी क्वेश्चंस हैं। और एक चीज़ और मैं बता देना चाहती हूँ कि आपको ध्यान दीजिएगा, जो N C F two thousand five है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है हर सब्जेक्ट के लिए। इसलिए आपको N C F two thousand five की मेन इंपॉर्टेंट लाइंस जो भी N C F two thousand five में दी गई हैं, वो आपको मीन्स माइंड में रखनी है, सेट करनी है, क्योंकि उससे क्वेश्चन अक्सर बनते हैं। और जब मैं पेपर सॉल्व कराऊँगी उस समय भी आपको इसको इस चीज़ को मैं आपको बताऊँगी कि पेपर का पैटर्न भी बताऊँ, ये भी इस समय तो मैं पेपर का पैटर्न बता रही हूँ कि किस टाइप के पेपर में प्रश्न पत्र पूछे जाते हैं, प्रश्न पूछे जाते हैं और कौन सा सीक्वेंस होता है। तो इस समय तो ज़्यादा मैं क्वेश्चंस पे ध्यान नहीं दे रही हूँ और इस चीज़ पे बाद में पूरी तरह से डिस्कस करूँगी मैं। ये साइंस का पेपर चल रहा है इस समय और आप देख लीजिए प्रश्न यहाँ पे नाइन्टी तक क्वेश्चन, यहाँ नाइन्टी है प्रश्न पत्र, प्रश्न संख्या देख लीजिए नाइन्टी और नाइन्टी वन से यहाँ पे देखिए थर्टी वन से दूसरा पोर्शन जो सामाजिक अध्ययन वाले स्टूडेंट्स हैं उनका स्टार्ट हो चुका है। अभी इकतीस से लेकर नब्बे तक मैथ्स और साइंस का पोर्शन जा चुका है। और इसके बाद में पार्ट थर्ड में देखिए सोशल स्टडीज़, सोशल साइंस जिसे बोलते हैं, सामाजिक अध्ययन, सामाजिक विज्ञान, ये पोर्शन चल रहा है। ठीक है, जो बच्चे मैथ्स और साइंस वाले नहीं हैं, जो सोशल साइंस वाले हैं, उनको मैथ्स और साइंस का स्किप करना है और सोशल स्टडीज़ वाला पोर्शन पे फोकस करना है। ठीक है, तो किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस, ये देख सकते हैं आप। तो यहाँ पे सामाजिक अध्ययन का प्रश्न पत्र चल रहा है, ये जितने भी प्रश्न हैं सामाजिक अध्ययन वाले चल रहे हैं, ध्यान दीजिएगा इकतीस से लेकर नब्बे तक आपको सामाजिक अध्ययन वाले प्रश्न दिखाई देंगे। एक तरफ हिंदी के और एक तरफ इंग्लिश के। अगर जिन बच्चों को समझने में प्रॉब्लम होती है हिंदी में तो वो इंग्लिश में भी समझ सकते हैं, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी पेपर में, क्योंकि पेपर में दो मीन्स बाइलिंगुअल पेपर दिया जाता है, आपको ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और जो भी आपका जिस लैंग्वेज में आपको समझ में आता है उस लैंग्वेज में आप देख सकते हैं, पेपर को कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा पेपर बना था और अभी आ, इस बार भी काफ़ी अच्छा पेपर बनने की चांसेस भी हैं। तो बहुत ही अच्छे से तैयारी करने की ज़रूरत है और बहुत ही मेन मेन पॉइंट्स को पढ़ने की ज़रूरत है, जो कि N C R T based, ज़्यादातर ये एन सी आर टी पे बेस्ड होता है, क्योंकि ये आपका CTET CTET का पेपर है तो एनसीईआरटी पे फोकस करने की ज़्यादा ज़रूरत है आपको। और ध्यान दीजिएगा, आपका ये 90 नंबर तक ये ख़त्म हो चुका है पोर्शन, ठीक है। 90 नंबर यानी इकतीस से लेकर 90 तक के प्रश्न पूरी तरह से ख़त्म हो चुके हैं। अब लैंग्वेज वाले उस पर ध्यान दीजिएगा कि अगर आपने इंग्लिश को फ़र्स्ट लैंग्वेज के तौर पे अटेम्प्ट किया है तो आपको ये वाला पोर्शन करने की ज़रूरत है। फ़िलहाल मैंने जो अटेम्प्ट किया था वो हिंदी को फ़र्स्ट लैंग्वेज लिया था और इंग्लिश को मैंने सेकेंड लैंग्वेज के तौर पे लिया था। तो इस वजह से मैंने इस वाले जो इंग्लिश का जब मैंने फ़र्स्ट लैंग्वेज चूज़ ही नहीं किया तो फिर मुझे इस पोर्शन को करने की कोई ज़रूरत नहीं थी। तो इसी कारण से मैंने इसको स्किप कर दिया। ये मैंने स्किप कर दिया, ध्यान दीजिएगा। क्यों? क्योंकि मैंने Language 1 जो है वो हिंदी को चूज़ किया है तो मैं हिंदी को ही अटेम्प्ट करूँगी। इस वजह से ध्यान दीजिएगा कि अगर आपने इंग्लिश को लैंग्वेज फर्स्ट चूज़ किया है तो आप इंग्लिश की लैंग्वेज फर्स्ट को ही अटेम्प्ट कीजिए। यहाँ पे मैंने हिंदी को लैंग्वेज फर्स्ट के तौर पे अटेम्प्ट किया, मीन चूज़ किया था। जब आप फॉर्म फिल करते हैं तो उस समय ये आपको ऑप्शन पूछा जाता है, तो आपने उस समय आपने फिल किया होगा। तो मैंने हिंदी को फर्स्ट लैंग्वेज के तौर पे चूज़ किया था, इस वजह से मैंने हिंदी का फर्स्ट लैंग्वेज ही अटेम्प्ट सबसे पहले किया। उसके बाद में मैंने इंग्लिश को सेकेंड लैंग्वेज के तौर पे चूज़ किया था, तो इंग्लिश को सेकेंड लैंग्वेज जहाँ पे होगी, देखिए इंग्लिश सेकेंड लैंग्वेज है यहाँ पे, तो जो आपने चूज़ किया उसको ऊपर देख के ध्यान से बिल्कुल बहुत ही ध्यान देने की बात है, क्योंकि यहीं पे सबसे ज़्यादा बच्चों की प्रॉब्लम आती है, सबसे ज़्यादा गलतियाँ यहीं पे होती हैं। बच्चे इस चीज़ को ध्यान नहीं देते हैं। वे क्या करते हैं कि वो वो ये नहीं देखते हैं कि इंग्लिश लैंग्वेज ऊपर क्या लिखा हुआ है, पार्ट टू है या पार्ट वन है, आपने क्या चूज़ किया है, ये भी ध्यान दे के जाइए। आप सेंटर पे जब भी जाइए तो इस चीज़ को आप ध्यान दीजिए, फॉर्म में आपने क्या फिल किया है, क्योंकि इस, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, ठीक है। तो इस चीज़ का बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। तो आप देखिए कि यहाँ पे किस टाइप का पेपर आया है और किस टाइप क्या पैटर्न है इसका। तो यहाँ पे देखिए ये आपके इंग्लिश के 150 तक के क्वेश्चंस ख़त्म हो चुके हैं। अब हिंदी जिसने लैंग्वेज सेकंड के तौर पे चूज़ किया होगा उसे हिंदी सेकंड अटेम्प्ट करनी चाहिए थी, और मैंने नहीं चूज़ की थी इसलिए मैंने इसको स्किप कर दिया था और मैंने छोड़ दिया था। और लास्ट में देखिएगा यहाँ पे ये भी 150 तक के प्रश्न दिए गए हैं, प्रश्न संख्या, और ये रफ कार्य के लिए दी जाती है जगह, और आप इसको कर सकते हैं। तो आपने देखा कि बहुत ही अच्छा पेपर था और ढाई घंटे का समय मिलता है। तो फ्रेंड्स एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा कि अगर आपको सबसे पहले ये सोचिएगा कि जो सबसे पहले अगर आपको जिस सब्जेक्ट में अच्छा कमांड है, उस सब्जेक्ट पे सबसे पहले अगर आप साइंस और मैथ्स के स्टूडेंट हैं तो कोशिश कीजिएगा फ्रेंड्स कि आप मैथ्स को बाद में अटेम्प्ट करिए, ठीक है, सब बाद में अटेम्प्ट कीजिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे होते हैं जो मैथ्स में पढ़ जाते हैं और मैथ्स को सॉल्व करने की वजह से वे आगे जो थ्योरेटिकल वाले क्वेश्चन हैं उनको अटेम्प्ट नहीं कर पाते हैं और उनके क्वेश्चन छूट जाते हैं, जो कि आते हुए क्वेश्चन छूटते हैं और बहुत ही जिनके परफेक्ट मार्क्स आपको मिल सकते हैं। तो आप ये गलतियाँ ना कीजिए। और एक चीज़ और है कि जब भी फिल करते हैं, सर्कल करते हैं, जो भी ओ एम आर शीट होती है उसको फिल करने के लिए बहुत समय, मीन्स बहुत ज़्यादा बच्चे समय वेस्ट कर देते हैं। तो मैं जो आपको सजेस्ट करूँगी कि अगर आपने जैसे कि एक सब्जेक्ट कर लिया, ठीक है, आपने जैसे बा, बाल विकास और शिक्षा शास्त्र आपने कर लिया है और बाल विकास और शिक्षा शास्त्र के तीस क्वेश्चन करने के बाद में आप क्या कीजिए, पहले उसको जो जो भी आप ब्लैक बॉल पेन से अगर आप डॉट सर्कल कर रहे हैं तो आप पहले तीस के तीस प्रश्नों को पहले आप क्या कीजिए ओ एम आर शीट पे फिल कर लीजिए, क्योंकि लास्ट में करने से क्या होता है, गड़बड़ होने के चांसेस होते हैं, बच्चे ध्यान नहीं दे पाते हैं और प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है लास्ट में। तो ये, ये आप गलती कभी मत कीजिए। और अगर आपको बाल विकास और शिक्षा शास्त्र का पोर्शन अच्छा है तो आप उसे अटेम्प्ट कीजिए, हिंदी का पोर्शन अच्छा है तो आप हिंदी का अटेम्प्ट कीजिए। ध्यान रखिएगा जो आप प्रश्न पत्र प्रश्न संख्या जहाँ से जहाँ तक सॉल्व कर रहे हैं उसका विशेष ध्यान रखिए। अगर आपने इकतीस से लेकर नब साठ तक के प्रश्न किए हैं तो आप गलती मत कीजिए कि आप पहले से लेकर तीस तक के फिल कर रहे हैं, ठीक है। ये चीज़ बहुत ध्यान देने वाली बातें हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा गलतियां होती हैं और अगर ऐसी गलतियां हो रही हैं आप ऐसा कीजिए कि जो प्रीवियस ईयर के पेपर हैं आप उनको लगाइए और उनको लगाने में देखिए कि किस किस सब्जेक्ट में आपकी अच्छी कमांड है, ठीक है। और थ्योरेटिकल क्वेश्चन पेपर को पहले करने की कोशिश कीजिए और जो न्यूमेरिकल पोर्शन वाला क्वेश्चन पेपर है उनको आप बाद में अटेम्प्ट कीजिए। जो पोर्शन आपको अच्छे से आता है, इससे क्या होता है, जो पोर्शन आपको अच्छे से आता है आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस भी आ जाता है कि हाँ मेरे इतने मुझे अच्छे से आ रहा है। क्योंकि अगर आपने ऐसा पोर्शन उठाया जो कि आपका पोर्शन अच्छा नहीं है तो आपके अंदर क्या होती है, निगेटिव एनर्जी आने लगती है कि नहीं मेरा पेपर अच्छा नहीं हो रहा, तो जिससे आगे आने वाले जो भी अच्छे क्वेश्चंस हैं जो आपको आते हुए होंगे उसमें भी आप घबरा जाएंगे और आपको घबराना नहीं है क्योंकि आपको पॉजिटिव एनर्जी रखनी है। और पॉजिटिव एनर्जी आपको कैसे मिलेगी, जब आप आते हुए क्वेश्चंस को पहले अटेम्प्ट करेंगे, ताकि आपके आने वाले जो क्वेश्चन थोड़े टफ भी होंगे उनको भी आप इजीली समझ लेंगे और उन पे भी आप अच्छे से फोकस करके क्वेश्चंस को बहुत ही ईजी वे से सॉल्व करेंगे। तो जो ये मेरा एक बहुत ही अच्छा पॉइंट है जो कि आपको नोट करने वाला पॉइंट है और आपको हमेशा माइंड में सेट करें, क्योंकि ये छोटी छोटी प्रॉब्लम्स होती हैं जो पेपर के दौरान में आती हैं और बच्चे इस चीज़ को समझ नहीं पाते हैं कि कहाँ प्रॉब्लम आ रही हैं। तो आप जब भी पेपर अटेम्प्ट कीजिए, जब भी आप प्रीवियस ईयर का पेपर कीजिए तो फ्रेंड्स इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखने वाली बात है, क्योंकि आप इस चीज़ को ध्यान नहीं देते हैं और इस चीज़ को ध्यान ना देने के चक्कर में आप बहुत सारी गलतियाँ कर जाते हैं। तो आज के लिए हमारी क्लास यहीं तक समाप्त होती है और अगर आपको मेरा लेक्चर पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादातर लोगों तक शेयर कर दीजिए और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन की बेल को प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाले सभी वीडियोज़ आपको टाइम पे मिलते रहें। Thank you.